हेलो गाइज यदि आप एंजे वेल्थ के अंदर अकाउंट बना रहे हैं तो जब आपका अकाउंट बन जाता है तो पूरा कम्प्लीट होने के बाद एक उत्राइजेशन के लिए आपके पास इमेल आता है तो आप गाइज देख जैसे आप स्क्रिन पर देख रहे होंगे उपर एक एंजे वेल्थ के दिरू एक मेल आ रखा है तो इसको उत्राइज करना पड़ता है जब तक आप उत्राइज नहीं करते हो आपकी एस एपी शुरू नहीं होती है तो यह पहले जो एंजे वेल्थ का जब यह लास्ट प्रोसेस है तो इसमें उत्राइजेशन के लिए जैसे इमेल आया है उसको हमने ओपन किया ओपन करेंगे तो हमें पूरी इसके अंदर डिटेल दिखाई देगी कि कितने रुपे का म्यूचल फंड है और उसके बाद में कितने रुपे का है कौन सा म्यूच जूम करेंगे नीचे देखोगे गिक्लीक है टो यह उत्राइस तो जब इसको उथराइज कर दोगी उसके बाद ही आपकी ऐसाई पी शुरू होगी तो हमने जैसे इसपे क्लिक कर दिया तो जैसे आप ओथ्राइज पर क्लिक करोगे उसके बाद में एक नेक्स्ट प्रोसेस आपको बहनी है तो जैसे डेट बर्थ हमने इसमें भर दी है अब यह इसके अंदर हमने इसमें डाल दी है डेट बर्थ डालने के पास इसमें सब्मेट कर दिया हमने सब्मेट के अभी ट्रांजक्शन कनफर्मेशन श्लिप हमें इसके अंदर दिखाई देए रही है कि SBI Magnum Medcap Fund के अंदर यह हमारा mutual fund के हुआ है SIP शुरू हुई है यह 25 तारी की रिक्वेस्ट है और 9 मीनी की डिटेल आ जाएगी और लास्ट में इसमें जाके जब हम इसको accept करके confirm करेंगे तो यह हमारी SIP शुरू हो जाएगी तो अब इसके अंदर क्या है मुबाइल पर एक OTP आएगा जैसे OTP आएगा तो इसमें हमने गया जन्रेड और टीपी किया तो हमारी मुबाइल नंबर पर एक OTP आ जाएगा वो टीपी जैसे हम इसके लिए देंगे 366892 पर टीपी डालेगे हम जब इसको सब्मिट कर देंगे यह हमने इसमें सब्मिट कर दिया जब सब्मिट कर दिया चांजैशन अपडेट इन फ्रेस फोडेयों यह भी सब्मिट कर दिया तो यह अभी हमारा यह जो है यह ओत्राइजेशन कंप्लीट हो गया तो ऐसे आपको ओध्राइजेशन करना है तो जब तक क्लाइंट अपना ओध्राइजेशन नहीं करता है ऐसा ही पी शुरू नहीं होती है तो आपको ऐसे अपना किए इस्ट स्जाओ कर चकाराइज सरा वीजान स्थूल साफड़ Dieses ब्सक्तित इस स्दाठेजेशन करूआRण